Find power consumed in steady state. तो steady state situation में क्या फाइंड करना है हमको? पावर कंज्यूम्ड फाइंड करनी है, ठीक है ना, इन द circuit, पूरे circuit में। Steady state मैंने आपको पहले भी बहुत बार बताया है कि steady state कब आती है, इनफाइनाइट टाइम पे, और उस पर क्या हो जाता है कि कैपेसिटर फुल्ली चार्ज हो जाते हैं और कैसे बिहेव करते हैं, ओपन circuit के जैसे। मतलब जहाँ जहाँ कैपेसिटर लगा है वहाँ पे आप क्या लगा दोगे, टूटी हुई वायर लगा दोगे। तो देखो जहाँ जहाँ कैपेसिटर लगा है, एक कैपेसिटर यहाँ लगा है, एक कैपेसिटर यहाँ लगा है, तो यहाँ पे आप वायर तोड़ दोगे, ठीक है। अब देखो करंट circuit में कैसे जाएगा, यहाँ से जाना शुरू होगा, यहाँ जा नहीं पाएगा, यहाँ जाएगा, यहाँ पे भी नहीं जा पाएगा, क्योंकि यहाँ, यहाँ जाने के बाद करंट को रिटर्न होना पड़ेगा, रिटर्न हो नहीं पाएगा, तो इसलिए करंट यहाँ जाके सीधा यहीं आ जाएगा। तो यानी कि ये तीनों रेजिस्टर अब काम के नहीं रहे। तो करंट कितना हो जाएगा circuit में, करंट हो जाएगा I equals to V by R, V तो टू वी है और रेजिस्टेंस हो जाएगा ये टू प्लस टू फोर, तो आई हो जाएगा अपने पास वन बाय टू एम्पियर के बराबर। तो पावर होती है हमारी आई स्क्वायर आर इक्विवेलेंट, तो आई तो निकाल चुके अपन one by two, R equivalent कितना होगा इन दोनों का, दोनों सीरीज में, क्योंकि ये तो है ही नहीं, ये आप देखो ना, ये, ये है ही नहीं, क्योंकि यहाँ करंट नहीं जा रहा, तो कुछ भी बना दो यहाँ पे, doesn't matter, right, because current will not go in that branch. Okay, so R equivalent will be two plus two, that is four. So one by two का square is one by four, four four get cancel and power consumed by this whole circuit will be one watt.